स्टूडेंट्स, हमने क्लास टेंथ की मैथमेटिक्स में जो एक्सरसाइज बने वास्तविक संख्याएं वो हम पूरी पढ़ चुके हैं। अब पढ़ेंगे हम प्रश्नावली दो एक्सरसाइज दो, जिसका नाम है बहुपद। तो देखो, बहुपद आपने कक्षा नाइन्थ में अच्छे से पढ़ चुके हैं आप, बहुपद क्या होते हैं, किस तरीके से इनको लिखा जाता है। अब इसमें हम पढ़ेंगे, सबसे पहले क्या पढ़ेंगे हम, बहुपद की घात। ये परिभाषा भी हम कक्षा नाइन्थ में आप पढ़ चुके हो, फिर भी यहाँ पर एक बार रिवीजन करवा देते हैं। तो देखो, बहुपद की घात क्या होती है कि किसी भी चर x के बहुपद px में जो चर एक जो चर x की जितनी अधिकतम घात होती है वही घात क्या कहलाती है, इस बहुपद px की घात कहलाती है या पावर कहलाती है। तो क्या बोला गया है कि चर x के बहुपद px में x की उच्चतम घात बहुपद की घात कहलाती है। दो ये तो हो गई इसकी परिभाषा। अब इसको समझेंगे कैसे, एक दो उदाहरण से देख लेते हैं। जैसे मान लो कोई बहुपद दे रखा है पी एक्स बराबर तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस वन, ये हमारे पास बहुपद है। अब हम इसमें बोलेंगे कि इसकी घात कितनी है, तो कैसे देखेंगे, चर कौन सा है, एक्स है। अब एक्स की अधिकतम घात कितनी है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है, तो अधिकतम घात कितनी है, दो है, इसलिए इस बहुपद की घात कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। वैसे एक और देख लेते हैं, पी एक्स बराबर three x four plus two x cube plus दो x square plus x plus दो, ये है। अब देखो इसमें इसकी घात देखेंगे तो कैसे देखेंगे, इसमें चर देखेंगे एक्स है। अब एक्स की अधिकतम घात कितनी है, चार है भाई, ये चार दिख रही है, तो इस बहुपद की घात कितनी कहलाएगी, चार कहलाएगी। इस तरीके से हम क्या बोलते हैं, बहुपद की घात निकालते हैं। परिभाषा ये होएगी। अब चलते हैं हम, अब बोलेंगे कि अगर बहुपद की घात एक हो तो उस बहुपद को हम क्या बोलेंगे, उस बहुपद को हम रैखिक बहुपद कहते हैं। अब रैखिक बहुपद किस रूप में लिखा जाता है वो भी आप देख लो। इसको लिखते हैं P x A x plus B, इस रूप में लिखते हैं। देखो एक ही घात है तो इसको क्या बोलेंगे हम, रैखिक बहुपद। अब देखो अगर घात दो हो, घात दो के बहुपद को क्या बोलते हैं, द्विघाती बहुपद बोलते हैं। इसको कैसे लिखते हैं, इसको लिखते हैं पी एक्स बराबर A x square plus B x plus C, इसको इस तरीके से लिखा जाता है द्विघाती बहुपद को। अब देखो अगर घात तीन हो, घात तीन के बहुपद को क्या बोलते हैं, त्रिघाती बहुपद कहते हैं। इसको किस तरीके से लिखते हैं त्रिघाती बहुपद को, इसको लिखा जाता है पी एक्स बराबर A x cube plus B x square plus C x plus D, इस तरीके से लिखा जाता है। जहां पर देखो यहाँ ए बी सी डी क्या है, यहाँ ए बी सी डी क्या है, वास्तविक संख्या है। क्या है, वास्तविक संख्या है।
है और इस ए का मान क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, इस ए का मान जीरो नहीं होना चाहिए। अब चलते हैं हम बहुपद का शून्यक। ये भी हम कक्षा नाइन्थ में पढ़ चुके हैं बहुपद का शून्यक क्या होता है, फिर भी एक बार यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या होता है। देखो एक वास्तविक संख्या के बहुपद पी एक्स का शून्य कहलाता है या पी एक्स का शून्य कहलाती है यदि पी ऑफ के बराबर जीरो हो। अब देखो स्टूडेंट, इसका मतलब क्या हुआ कि कोई हमारे पास संख्या है के, वो इस बहुपद पी एक्स का एक शून्य कब कहलाती है, जब इस एक्स की जगह, चर एक्स की जगह पर हम इस वास्तविक संख्या के का मान रखें तो उस बहुपद का मान कितना आ जाए, जीरो आ जाए। जैसे मान लो एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, जैसे ये बहुपद है हमारे पास पी एक्स बराबर मान लो ये ये एक्स प्लस का वन ये है। अब इसमें अगर हम कोई वास्तविक संख्या क्या लें, जैसे माइनस वन अगर हम लेते हैं यहाँ पर, तो देखो पी ऑफ माइनस वन बराबर माइनस वन प्लस वन बराबर कितना आएगा, जीरो आएगा। तो देखो इस बहुपद का मान माइनस वन पर क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, इसलिए माइनस वन इस बहुपद का क्या होगा, एक शून्यक होगा। इस तरीके से हम शून्य ज्ञात करते हैं और ये शून्य की परिभाषा हो गई। इसके बाद देखो अब बात करते हैं कि जैसे कोई बहुपद है तो उसमें अधिकतम कितने शून्यक हो सकते हैं। तो देखो क्या बोलेंगे हम कि घात एन के बहुपद के अधिकतम एन शून्यक हो सकते हैं। मतलब जितनी उसकी पावर होगी, जितनी उसकी अधिकतम घात होगी इस बहुपद की, उतने ही उसके शून्यक हो सकते हैं। जैसे दो घात का है तो दो शून्यक हो सकते हैं, तीन घात का है तो तीन हो सकते हैं, चार घात का है तो चार शून्यक हो सकते हैं। ये किसी बहुपद के शून्यक और गुणांकों में संबंध, देखिए किसी भी बहुपद के शून्यक और गुणांकों में क्या संबंध होता है वो हम इस एक सूत्र की सहायता से देखें। अब चलते हैं हम किसी बहुपद के शून्यक और गुणांकों में संबंध की ओर। देखो ये संबंध हम किस तरीके से देखेंगे, एक सूत्र के तरीके से देखेंगे। देखो माना द्विघात बहुपद पी एक्स बराबर a x square plus b x plus c के कोई दो शून्यक अल्फा और बीटा है। देखो इन्हें क्या बोलते हैं हम, इसको तो बोलते हैं अल्फा और इसको क्या बोलते हैं बीटा है। तब तब हम क्या लिखेंगे, शून्यकों का योग बराबर अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या लिखेंगे हम, माइनस बी बटे ए, ये वाला माइनस बी बटे ए बराबर में क्या लिखेंगे, माइनस एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक।
अब शून्यकों का गुणनफल कैसे लिखेंगे, वो लिखेंगे शून्यकों का गुणनफल बराबर अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटे ए, ये वाला सी बटे ए बराबर इसको क्या बोलते हैं हम, अचर पद। ये सी हमारे पास अचर पद होता है, कांस्टेंट होता है, अचर पद बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। इस तरीके से हम शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करेंगे। उसके बाद चलते हैं हम बहुपदों के लिए विभाजन एल्गोरिथम। देखो जब हम नॉर्मली संख्याओं का भाग देते हैं उसी तरीके से हम क्या करते हैं, बहुपदों में भी भाग प्रक्रिया चलती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, विभाजन एल्गोरिथम। इसमें हम क्या देखेंगे कि ये चीज़ हम जानते हैं कि भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। ये क्या हो गया, भाज्य बराबर। अब देखो कि यदि px और gx कोई दो बहुपद है, क्लियर, जहां देखो इनकी डिग्री कैसी भी हो सकती है, एक हो जाए, दो, तीन, कितनी भी हो सकती है, बस बहुपद है। जहां gx is not equal to zero, जहां gx का मान जीरो नहीं होना चाहिए हो, तो हम बहुपद qx और rx, अब ये दो नए बहुपद हम ऐसे प्राप्त कर सकते हैं कि px बराबर, देखो ये दो नए बहुपद इस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं कि हम इस px को हम क्या लिख सकते हैं, px बराबर gx into q x plus r x, ये लिख सकते हैं। इसके बाद देखो जहां आर एक्स की वैल्यू देखो जीरो भी हो सकती है, इसको हम रिमाइंडर बोलते हैं, शेषफल, तो इसकी वैल्यू जीरो भी हो सकती है। अथवा इस आर एक्स की जो पावर है, इस आर एक्स की जो घात है कितनी होनी चाहिए, वो इस क्यू एक्स क्यू एक्स की घात से कितना होना चाहिए, कम होना चाहिए, ये लेस देन का साइन है। अब देखो यह निष्कर्ष ही बहुपदों के लिए क्या कहलाता है, विभाजन एल्गोरिथम कहलाता है। तो ये तो हो गया विभाजन एल्गोरिथम, क्लियर। अब देखो यदि अल्फा बीटा और गामा, देखो इसको बोलेंगे अल्फा बीटा और इसको क्या बोलेंगे हम, गामा, त्रिघात बहुपद के शून्यक हो, जैसे मान लो त्रिघात बहुपद के शून्यक है, तो उसमें हम इन तीनों शून्यकों का योग alpha plus beta plus gamma बराबर कैसे निकालेंगे, माइनस बी बटे ए, ठीक है। और फिर ये वाली चीज नई नई आई है इसमें कि alpha beta plus beta into gamma plus gamma into alpha, इन तीनों का गुणनफल का इसका योग कैसे निकालेंगे हम, सी बटे ए, क्लियर। और इन तीनों का गुणनफल कैसे निकालेंगे, alpha into beta into gamma बराबर माइनस डी बटे ए। इस तरीके से ये त्रिघात बहुपद के लिए भी ये सूत्र हो जाएंगे। तो आप ये हमारा बेसिक हो गया। अब हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 2.1। तो आप क्या करोगे, इस बेसिक को पहले, सबसे पहले इस बेसिक को पढ़ोगे, अच्छे से समझोगे, अपने रजिस्टर में लिख लेना। तब अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए उसके बाद आप पढ़ना प्रश्नावली 2.1। क्लियर। अब चलते हैं हम एक्सरसाइज 2.1 की तरफ, प्रश्नावली 2.1। इसमें देखो आपको एक ही क्वेश्चन दिया गया है और एक क्वेश्चन के 6 पार्ट दिए गए हैं। इसमें देखो क्या बोला गया है क्वेश्चन में, वो देख लेते हैं सबसे पहले हम कि किसी बहुपद px के लिए y बराबर px का ग्राफ नीचे आकृति 2.1 में दिया गया है। तो प्रत्येक स्थिति में px के शून्यकों की संख्या ज्ञात करनी है। देखो क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ये हमारे पास ग्राफ दिए गए हैं, ऐसे 6 ग्राफ है। इसमें इस ग्राफ को देखकर हमें क्या निकालना है, इसके px के शून्यकों की संख्या निकालनी है। देखो एक बात मैं क्लियर कर देता हूं कि ग्राफ देखकर शून्यकों की संख्या हम कैसे ज्ञात करते हैं। देखो px के लिए पूछा गया है तो हम क्या देखेंगे, केवल एक्स अक्ष को ही देखेंगे। देखो ये जो ग्राफ दिया गया है, जैसे ये ग्राफ जा रहा है, ये एक्स अक्ष को जितनी बार काटेगा उतने ही उसके शून्यकों की संख्या होगी। वो कैसे, अब हम देख लेते हैं एक बार। इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं, आंसर नंबर 1। देखो इसमें देखो ये ये रहा हमारा एक्स अक्ष, ये हमारा वाई अक्ष है। अब एक्स अक्ष में देखो इसमें तो कोई ग्राफ ही नहीं है, अगर ग्राफ नहीं है तो ये इस एक्स अक्ष को काटेगा भी नहीं, और नहीं काटेगा तो क्या मतलब हुआ कि इसके शून्यकों की संख्या कितनी होगी, 0 होगी। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, शून्यकों की संख्या, शून्यकों की संख्या कितनी होगी, 0 होगी। क्यों होगी, क्योंकि एक्स अक्ष को कोई भी वक्र या कोई भी ग्राफ नहीं काटता है। तो इसका कारण क्या लिखेंगे, क्योंकि एक्स अक्ष को, एक्स अक्ष को ग्राफ नहीं काटता है, नहीं काटता है। क्लियर। अब देखते हैं हम इसमें आंसर सेकंड में। यहाँ पर देखो ये एक्स अक्ष है, ये हमारा ग्राफ जा रहा है। अब देखो ये ग्राफ यहाँ होकर निकल रहा है, इस बिंदु से होकर निकल रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये ग्राफ इस एक्स अक्ष को एक जगह पर काट रहा है, एक बिंदु पर काट रहा है। तो इसमें हम क्या लिखेंगे, शून्यकों की संख्या, शून्यकों की संख्या बराबर क्या लिखेंगे, 1। क्यों लिखेंगे, क्योंकि क्योंकि ग्राफ एक्स अक्ष को, एक्स अक्ष को एक बार काटता है, एक बार काटता है। बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है और एग्जाम की दृष्टि से ये क्वेश्चन नहीं है और एग्जाम में आते भी नहीं है, लेकिन एक्सरसाइज में दे रखे हैं तो हम पढ़ेंगे इनको। आंसर नंबर थर्ड, इसमें देखते हैं हम आंसर नंबर थर्ड। इस ग्राफ को देखते हैं सबसे पहले। देखो ग्राफ यहाँ होके निकल रहा है, यहाँ से गया, एक बार टच किया, फिर इधर होके आया, फिर यहाँ दूसरी बार टच किया और यहाँ तीसरी बार टच किया। तो कुल मिलाकर इस ग्राफ ने एक्स अक्ष को कितनी बार काटा, तीन बार काटा। तो इसमें शून्यकों की संख्या कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। तो यहाँ क्या लिखेंगे, शून्यकों की संख्या, शून्यकों की संख्या बराबर तीन। क्यों होंगी, क्योंकि कारण भी लिख लेंगे तो आपको बाद में अच्छे से और समझ में आ जाएगा जब कभी आप देखोगे इसको। क्योंकि ग्राफ, ग्राफ एक्स अक्ष को, एक्स अक्ष को तीन बार काटता है। क्लियर, ये हो गए हमारे पास तीन क्वेश्चन। अब, अब देखो, अब चलते हैं हम इसके फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। देखो फोर्थ वाले में सबसे पहले हम क्या देखेंगे, ग्राफ को देखेंगे। यहाँ पर देखो ये एक अक्ष है हमारा। अब देखो इसको, ये ग्राफ निकल रहा है, यहाँ होकर एक बार टच किया, फिर यूं निकला ऊपर, दूसरी बार टच किया, मतलब दो बार इसने एक शख्स को काटा है। तो इसमें शून्यकों की संख्या कितनी होंगी, दो होंगी। तो हम क्या लिखेंगे, आंसर, आंसर फोर्थ। यहाँ लिखेंगे शून्यकों की, शून्यकों की संख्या कितनी होंगी, दो होंगी। क्यों होंगी, क्योंकि, क्योंकि ग्राफ एक्स अक्ष को, एक्स अक्ष को कितनी बार काटता है, दो बार काटता है, दो बार काटता है। अब देखो इसमें देखते हैं हम फिफ्थ वाले में, तो आंसर फिफ्थ, इसमें देखते हैं कि सबसे पहले ग्राफ देखेंगे, एक्स अक्ष को ग्राफ कितनी बार काट रहा है उतनी हमारी क्या होंगी, शून्यकों की संख्या होगी। तो देखो यहाँ से ग्राफ स्टार्ट हुआ, यहाँ गया, एक बार टच किया, फिर इधर से निकला, फिर यहाँ टच किया, दो बार टच किया, फिर यहाँ से निकल के यहाँ गया, तीन बार टच किया, फिर वापस आया, यहाँ चार बार टच किया। तो एक बार यहाँ टच किया, दूसरी बार यहाँ, तीसरी बार यहाँ और चौथी बार यहाँ। तो इसके शून्यकों की संख्या कितनी होंगी, चार होंगी। तो यहाँ क्या लिखेंगे, शून्यकों की, संख्या कितनी लिखेंगे? चार। क्यों? क्योंकि क्योंकि ग्राफ एक्स अक्ष को, एक्स अक्ष को कितनी बार काटता है? चार बार काटता है, चार बार काटता है। क्लियर? अब चलते हैं हम सिक्स की तरफ, आंसर सिक्स। अब इसमें देखते हैं ग्राफ, देखो यहाँ गया ग्राफ, एक बार यहाँ काटा, अब वापस यहाँ जाकर वापस गया। देखो यहाँ पर अब इसको दो बार काउंट नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि ये यहाँ टच करके वापस चला गया। अगर ये नीचे आता, नीचे से वापस जाता, तब हम इसको दो बार काउंट करते। तो यहाँ एक बार यहाँ हो गया, दूसरी बार यहाँ हो गया, इसी तरीके से तीसरी बार यहाँ हो गया। तो ग्राफ एक्स अक्ष को कितनी बार काट रहा है? तीन बार काटता है। तो इसके शून्यकों की संख्या कितनी होगी? तीन होगी। तो हम लिखेंगे यहाँ पर शून्यकों की संख्या, शून्यकों की संख्या बराबर शून्यकों की संख्या बराबर कितनी आएंगी? तीन आएंगी। क्यों? क्योंकि क्योंकि ग्राफ एक्स अक्ष को, एक्स अक्ष को तीन बार काटता है, तीन बार काटता है। तो स्टूडेंट्स ये हो गई आपकी प्रश्नावली 2.1। इसमें एक ही क्वेश्चन था, ये हमने इसके सारे पार्ट सोल्व कर लिए। अब हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 2.2।